हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात दोस्तों, MPS Motivators में आप लोग का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लोग क्लास टेंथ का एक चैप्टर लेकर के आए हैं, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगे संसार। तो दोस्तों चैप्टर टेन है, इसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि हमारे लाइफ में मानव नेत्र का क्या योगदान है। और दोस्तों हमारे नेत्र का जो क्षमता है वो आस्ते आस्ते क्यों घटते जाता है, जैसे जैसे हम लोग का उम्र बढ़ता है वैसे से हम लोग का नेत्र का जो क्षमता है वो दोस्तों कैसे घटते जाता है। तो दोस्तों पहले हम लोग इसके बारे में जानेंगे मानव नेत्र क्या होता है और मानव नेत्र में क्या क्या होते हैं। इसके आगे हम लोग जानने का प्रयास करेंगे दृष्टि दोष तथा उसके संशोधन। तो दोस्तों दृष्टि दोष कितने प्रकार के होते हैं पहले उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे और उसका हम लोग निवारण कैसे करेंगे और कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों यही चैप्टर में लेकर के आए हैं। तो दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारे जीवन में नेत्र का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। देखते होइएगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट को देखना है तो दोस्तों अगर किसी को धुंधला दिखाई देता है तो दोस्तों किसी ऑब्जेक्ट को स्पर्श करके तो अंदाज लगा सकता है कि यह ऑब्जेक्ट क्या है, लेकिन उसके रंग को अंदाज नहीं लगा सकता है। रंग को बिना देखे हुए नहीं बता सकता है कि ये इसका रंग कैसा है, इस ऑब्जेक्ट का रंग कैसा है। तो दोस्तों ये इस डायग्राम के साथ हम लोग समझेंगे मानव नेत्र के, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है पक्षमाभी, पक्षमाभी पेशिया, जैसे कि दिया हुआ है दृष्टि पटल हो गया और दृग तंत्रिका हो जाएगा और कचाप द्रव, फिर उसके बाद क्रिस्टलीय लेंस, उसके बाद नेत्रोद, उसके बाद हो जाएगा दोस्तों पुतली, फिर इसके आगे है परितारिका और लास्ट है स्वच्छ मंडल। तो दोस्तों जैसे हम लोग एक रूम के अंदर में बहुत सारा ऑब्जेक्ट रखा हुआ रहता है, तो दोस्तों ठीक उसी प्रकार इसमें भी क्या हमारा एक नेत्र है, नेत्र के अंदर में ये सब का क्या है महत्वपूर्ण योगदान है। तो दोस्तों इसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। ये तो हम लोग जान गए कि मानव नेत्र में क्या-क्या होते हैं, तो दोस्तों इतना तो समझ में आ गया होगा। जैसे कि दोस्तों अभी क्लास टेंथ बिहार बोर्ड 2024 में अभी एग्जाम होने वाला है, तो दोस्तों इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पाँच या छः आते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा होगा तो दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, ताकि उन जब एग्जाम देने जाए तो उनको चार या पाँच प्रश्न इससे रिलेटेड आ जाए, तो दोस्तों वो अपना चार या पाँच प्रश्न अपना वो आंसर दे सके। तो दोस्तों इसके आगे हम लोग जानने का प्रयास करेंगे, दृष्टि दोष के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों दृष्टि दोष के बारे में जानने का प्रयास करेंगे हम लोग कि दृष्टि दोष क्या होता है और दृष्टि दोष कितने प्रकार के होते हैं और उसका हम लोग निवारण कैसे करेंगे।
उस दोष का हम लोग निवारण कैसे करेंगे। तो दोस्तों पहले हम लोग दृष्टि दोष, दोष में जाने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों पहले स्टार्टिंग वीडियो में हम लोग बताए थे कि जैसे जैसे हम लोग का उम्र बढ़ते जाता है वैसे वैसे क्या होता है, हमारा नेत्र है, हमारा नेत्र है क्या, अपना क्षमता को आस्ते आस्ते खो देता है। जैसे कि धुंधला दिखाई देना, किसी को दूरी दिखाई नहीं देता है, किसी को दूर का ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई देता है, तो किसी को नज़दीक का ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई देता है। तो दोस्तों इसको हम लोग निवारण कैसे करेंगे, इसको हम लोग निवारण कैसे करेंगे कि वह व्यक्ति को जिसको दूर का ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई देता है उसको दूर का ऑब्जेक्ट कैसे दिखाई दे, जिस व्यक्ति को नज़दीक का ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई देता है उस व्यक्ति को नज़दीक का ऑब्जेक्ट कैसे दिखाई दे। तो दोस्तों इसी के रिलेटेड हम लोग इस पर डिस्कशन करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों पहले दृष्टि दोष के बारे में जानेंगे कि दृष्टि दोष कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों दृष्टि दोष तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है निकट दृष्टि दोष, दूसरा होता है दीर्घ दृष्टि दोष और तीसरा होता है जरा दृष्टि दोष। तो पहले ये तीनों हम लोग जानने का एक एक करके प्रयास करेंगे कि तीनों दृष्टि दोष क्या होते हैं और इसका हम लोग निवारण कैसे करेंगे। अगर ये दोष किसी को हो जाता है तो उससे बचने के लिए, यानी कि नहीं दिखाई देता है तो क्या उसको लगाया जाए कि वह उस ऑब्जेक्ट को देख पाता है। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण यह टॉपिक है निकट दृष्टि दोष। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ डायग्राम बनाया गया है निकट दृष्टि दोष के बारे में, तो दोस्तों इसके बारे में पहले हम लोग जानने का प्रयास करें कि इसमें क्या होता है और इसमें हम लोग किस लेंस का यूज करते हैं इस दृष्टि दोष को कम करने के लिए या इस दृष्टि दोष को हटाने के लिए इसमें हम लोग किस लेंस का यूज करते हैं। तो दोस्तों निकट दृष्टि दोष में देखते हुएगा व्यक्ति को निकट की वस्तु दिखाई देता है लेकिन दूर की वस्तु अधिक अगर डिस्टेंस में है तो वह व्यक्ति दूर की वस्तु को नहीं देख पाता है। तो दोस्तों इसके निवारण के लिए हम लोग अवतल लेंस का यूज करते हैं। जैसे कि दोस्तों क्लास सेवन में हम लोग अवतल लेंस, उत्तल लेंस उसके बारे में हम लोग पढ़े थे, उसका यूज भी पढ़े थे। जैसे कि दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर आप क्लिक करके और उस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें हम लोग अवतल लेंस का यूज करते हैं निकट दृष्टि दोष में। तो दोस्तों देखते हुए अगर जैसे कि यहाँ पे डायग्राम बनाया गया है, जैसे कि एक क्या है, एक इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट है, एक क्या है यहाँ पे हमारा नेत्र है और इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ हम लोग अवतल लेंस का जैसा ही यूज करेंगे तो उस ऑब्जेक्ट को क्या कर देगा, इन्फिनिटी से ला करके कुछ नज़दीक यानी कि कुछ डिस्टेंस पर रखेगा। तो जैसे ही वो डिस्टेंस पे कुछ डिस्टेंस पे आएगा, कुछ पास आएगा, उस ऑब्जेक्ट को खींच करके लाएगा, वैसा ही हम लोग क्या उस ऑब्जेक्ट को हम लोग देख लेंगे।
तो दोस्तों निकट दृष्टि दोष समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे हम लोग दीर्घ दृष्टि दोष के बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों दीर्घ दृष्टि दोष या दूरदृष्टि दोष दोनों ही दोस्तों सेम होता है। तो दोस्तों पहले हम लोग दीर्घ दृष्टि दोष के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। जैसे कि दो, दो, दोस्तों इसमें देखते हुएगा, इसमें हम लोग दूर की वस्तु को बहुत बढ़िया से देख लेते हैं, लेकिन वही पास अगर 25 सेंटीमीटर कुछ ज़्यादा यानी कि पास के में ऑब्जेक्ट हो तो उसको हम लोग नहीं देख पाते हैं। तो दोस्तों ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों इसमें देखते हुए एक डायग्राम बना हुआ है, जैसे कि एक क्या है, एक निकट पे है, एक ऑब्जेक्ट क्या है निकट पे है, और जैसा ही यहाँ पे हम लोग उस लेंस का, उत्तल लेंस का, तो दोस्तों देख, देखते हुएगा दूरदृष्टि दोष में हम लोग उत्तल लेंस का यूज करते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पे जैसे ही लेंस लगा, उत्तल लेंस लगा, वैसे ही क्या किया, उस ऑब्जेक्ट को कुछ डिस्टेंस तक ले गया, कुछ दूर तक ले गया, उस व्यक्ति से उस ऑब्जेक्ट को कुछ दूर तक ले गया। तब क्या करेगा दोस्तों, वह व्यक्ति उस ऑब्जेक्ट को क्लियर देख पाता है। तो दोस्तों जैसे कि डायग्राम में दिया गया है, इसे आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष ये दोनों समझ में आ गया होगा। निकट दृष्टि में हम लोग अवतल लेंस का यूज करते हैं और दूर दृष्टि दोष में हम लोग उत्तल लेंस का यूज करते हैं। तो दोस्तों इतना समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग बहुत अत्यधिक शेयर कीजिएगा ताकि 2024 में मैट्रिक का जो एग्जाम होने वाला है, इस वीडियो को देखेंगे तो व्यक्ति को यानी कि स्टूडेंट को चार से पाँच या छः क्वेश्चन का आंसर जरूर मिल जाएगा। तो दोस्तों इतना समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हम लोग का जरा दृष्टि दोष। तो दोस्तों जरा दृष्टि दोष में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि जरा दृष्टि दोष क्या होता है और इसका हम लोग निवारण कैसे करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि वीडियो में बताया, जैसे ही क्या व्यक्ति का जैसे जैसे उम्र बढ़ते जाता है वैसे वैसे क्या होता है, उसके आंखों में यानी कि नेत्र में धुंधलापन आने लगता है, धुंधलापन आने लगता है। कोई व्यक्ति को देखते हुएगा न वो नजदीक ऑब्जेक्ट को दे, देख पाता है न वह दूर के ऑब्जेक्ट को देख पाता है। तो दोस्तों इसका निवारण हम लोग किस लेंस से करेंगे? हम लोग तो ये बताए हैं कि निकट दृष्टि दोष में हम लोग अवतल लेंस का यूज करेंगे, दूर दृष्टि दोष में हम लोग उत्तल लेंस का यूज करेंगे। तो दोनों लेंस का तो उसमें यूज हो गया। लेकिन जरा दृष्टि दोष में कोई व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जो उसको न पास पास का ऑब्जेक्ट दिखाई देता है न उनको दूर का ऑब्जेक्ट दिखाई देता है। तो इसको निवारण कैसे किया जाएगा, इसे किस लेंस से बचाया जा सकता है? तो दोस्तों इसको निवारण के लिए हम लोग इसमें उत्तल लेंस और अवतल लेंस द्विफोकसी लेंस, इसको हम लोग दोनों का लेंस का यूज करते हैं। जैसे कि अवतल लेंस को हम लोग ऊपरी तरफ रखते हैं और उत्तल लेंस को हम लोग नीचे की तरफ रखते हैं। जैसे कि चश्मा में देखते हुएगा उसमें दोनों लेंस का यूज किया जाता है, अवतल लेंस और उत्तल लेंस। अवतल लेंस को ऊपरी छोर पर रखा जाता है और उत्तल लेंस को अंदर की ओर रखा जाता है। तो दोस्तों किसी व्यक्ति को 25 सेंटीमीटर 25 सेंटीमीटर कुछ डिस्टेंस हो, अगर वह व्यक्ति नहीं देख पाता है या कुछ अधिक डिस्टेंस हो उसको भी नहीं देख पाता है, तो दोस्तों इस बाईफोकल लेंस, इस दोनों लेंस का यूज कर सकता है। उसे दोस्तों ऑब्जेक्ट को जो दूर पे ऑब्जेक्ट है उसको कुछ पास तक खींच के लाता है और जो पास में ऑब्जेक्ट है उसे कुछ डिस्टेंस तक लेके जाता है। तो दोस्तों वह व्यक्ति क्या उस ऑब्जेक्ट को क्लियर देख पाता है। तो दोस्तों यही था हम लोग का मानव नेत्र के बारे में पढ़े हैं। और उसके बाद निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष, ये तीनों दृष्टि दोष को हम लोग कैसे निवारण कर सकते हैं, कैसे बच सकते हैं, तो दोस्तों इसके बारे में भी हम लोग इसमें वीडियो में जाना। तो दोस्तों यही था हम लोग का वीडियो। आप लोग से दोस्तों रिक्वेस्ट है कि 2024 में मैट्रिक परीक्षा होने वाला है, अपने दोस्तों के साथ अगर शेयर कर दीजिएगा तो उनका फाइव या सिक्स मार्क्स बढ़िया आ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा है कि दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद।